नमस्कार, स्वागत है आपका जेजे आन नियूज में और मैं हूँ आपके साथ वैशाली शर्वा आज साल का आखरी सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है सूर्य ग्रहन का प्रभाव उत्रा खड़ने पढ़ने वाला है सूर्य ग्रहन की वज़ा से बद्रिनात और केदानात धाम के कपाट बंद कर दिये जाएंगे उन्होंने का कि सूर्य ग्रहन की आवदी समाप्त होने के बाद शाम को विशेश पूजा अर्चना के बाद शद्धालू को दरशन के लिए मंदर में प्रवेश करने की अनुमती मिलेगी सूर्य ग्रहन का समय 4 बच कर 29 मिनट पर शुरू होगा और शाम 5 बच कर 42 मिनट पर खदम होगा यह सूर्य ग्रहन देश के कुछ हिसों में ही पूर्ण रूप से देखा जा सकेगा सभी जानते हैं कि जब धर्ती और सूर्य के बीच परिग्रमा करते हुए चंद्रमा आ जाता है तो इसे सूर्य ग्रहन होता है लेकिन इस बार का सूर्य ग्रहन प्रित्फィ के हर हिस्स्ते से नहीं दिखाई देगा लेकिन ये ग्रहेंड यूरोप और एशिया के कुछ देशों में ही नजर आएगा उत्र भारत के जादाता इलाकों में आंशिक सूर्य ग्रहेंड की नजर आएगा अभी के लिए इस खबर में इतना ही बाकी के तमाम खबरों के लिए आप बने रहें जेजे न्यूस के साथ धन्यवाद